Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? I hope you all are doing good. हम सब भी अच्छे हैं। और ये Vlog है तीन तारीख का। मेरे हस्बैंड का बर्थडे था तो प्लान था शाम में हम सब मिलेंगे, इकट्ठे होंगे और मैं बनाना चाह रही थी अच्छी सी मील, तो बस उसी की तैयारी शुरू की है मैंने। मैंने सुबह में चना दाल और छोले मंगाए थे तो भिगो कर रख दिए थे, लेकिन वो पैकेट मैंने अभी रिफ़िल करके रखे हैं। तो सबसे पहले मैंने एक लीटर दूध चढ़ा दिया था खीर बनाने के लिए। मैं बनाने वाली हूँ कैरमल खीर और recipes के एकदम सिंपल है, एक बार पहले भी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। लेकिन हमेशा ही जब मैं खुद भी कुछ नया तरीके से कोई चीज़ बना रही होती हूँ, मुझे लगता है ये ट्राई करके देखना चाहिए, तो वो मैं फिर आपके साथ वेरिएशन होता है तो आप शेयर कर देती हूँ। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी चढ़ा दिया है क्योंकि मुझे छोले बनाने हैं ना, तो उसके लिए काला पानी जो होता है चाय पत्ती वाला वो बनाना है। तो इसके लिए थोड़ी सी मैंने चाय पत्ती थोड़ी सी ही बाकी थी वैसे तो कंटेनर में, उसको उबालने के लिए रख दिया है और कंटेनर को रिफ़िल कर दिया है। चाय पत्ती का बहुत दोस्त पूछते हैं तो आपने पैकेट देख लिया है। Tata tea gold nine out of ten times मैं यूज़ करती हूँ। और इसके बाद छोले तो आज मैं ऐसे बनाने वाली हूँ ना, जो खाने में तो इतने मज़ेदार लगे थे, मम्मी ने बताया था बहुत अच्छे लगे उनको, काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट टाइप के छोले थे, लेकिन बनाने में तो कुछ भी टाइम नहीं लगा। बहुत सिंपल recipe है, शेयर कर रही हूँ आपके साथ, वैसे ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं, ऐसे ही बना के देखना, बहुत टाइम सेव हो जाता है एंड टेस्टी बहुत लगते हैं। तो इसमें रफली काट करके प्याज टमाटर मैं ऐड करूँगी। प्याज तो मैंने फिर भी थोड़े से बारीक कर लिए हैं, पर टमाटर तो मैंने एक में से दो ही हिस्से कर लिए हैं। आप चाहो तो होल भी डाल लेना, पर मैंने होल नहीं डाला क्योंकि अंदर से टमाटर का हाल क्या है वो काट कर ही पता चलता है ना, इसलिए मैंने एक टमाटर को दो हिस्सों में काट लिया है। इसके बाद छोले जो है कच्चे ही हैं, सिर्फ सोक किए हुए हैं, तो इसको अभी प्रेशर कुक करूँगी सॉफ्ट होने तक। तो कुकर के अंदर मैंने छोले ऐड कर दिए हैं। कुछ एक खड़े मसाले ऐड किए हैं मैंने जो आपने देखे, और साथ में ऐड कर देंगे ये टमाटर भी और प्याज भी। इसमें है ना बाद में थोड़ा आमचूर मिलाऊंगी, छोले में थोड़ा आमचूर जाता ही है, अच्छा लगता है, इसलिए टमाटर प्याज से मैंने कम रखे हैं, या बराबर भी आप रख सकते हो, वो कम्प्लीटली आपकी चॉइस है।
ऐड करेंगे इसके अंदर सॉल्ट और जो चाय पत्ती का पानी बना के रखा है वो भी। वैसे चाय पत्ती का पानी भी ऑप्शनल है, आपको डार्क कलर के छोले नहीं चाहिए तो मत मिलाइएगा। फिर मिला दीजिए इसके अंदर पानी, नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी और टमाटर को इस तरह से मतलब स्किन नीचे की तरफ रखेंगे तो इजीली बाद में इनकी स्किन निकल जाएगी। और अभी अब अब है ना ये जो छोले हैं इसको सात आठ सीटियाँ ले लीजिएगा। तो छोले तो हो गए, सात आठ सीटियाँ आने में वक्त लगेगा, इसलिए मैंने उसको साइड में रख दिया। तब तक दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो खीर बनाने वाली हूँ मैं कैरमल वाली, इसके लिए थोड़ी सी चीनी निकाल ली है पैन में। और क्योंकि मेरे यहाँ चींटियाँ बहुत आती हैं ना, तो इसलिए चीनी में मैं लौंग मिला करके रखती हूँ, वही लौंग रिमूव कर रही थी। और इसके बाद स्लो टू मीडियम फ्लेम पे ये शुगर को कैरमलाइज़ करना है। इसमें है ना आप नॉन स्टिक बर्तन भी ले सकते हो और मोटा बर्तन लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। कभी भी जो कैरमल होता है उसको बहुत ज़्यादा मत कुक कर देना, वो थोड़ी सी कड़वाहट पकड़ लेता है। जैसे ही चावल गल जाएंगे खीर के अंदर, उसके बाद चीज़ें मिलाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ऐड कर दिया है थोड़ा कंडेंस मिल्क, थोड़ा सा रिच हो जाता है इससे खीर टेस्टी लगता है। थोड़ा सा इलायची का पाउडर ऐड कर दिया है और अभी ऐड करना है कैरमल, बट मेरा कैरमल अभी रेडी नहीं है तो मैं इसको थोड़ा सा देख लेती हूँ। मीनवाइल जो खीर है वो मैं चेक करती रहूँगी। थोड़ा कंसिस्टेंसी पे भी आप ध्यान दीजिएगा, आपको जैसी चाहिए कंसिस्टेंसी उसके क्लोज़ होना चाहिए, क्योंकि बाद में हम इसे बहुत देर नहीं पकाएंगे। जैसे ही चीनी घुल जाएगी और हनी जैसा कलर आ जाएगा, बस कैरमल इज़ रेडी। जो खीर का बर्तन है वो वाला गैस बंद कर देना पहले और उसके बाद कैरमल डालना, क्योंकि ये कभी-कभी ना उछलता है तो सेफ्टी कम्स फर्स्ट, इसलिए मैंने पहले उसका बर्नर बंद कर दिया था। उसके बाद कैरमल पोर किया, उसके बाद आप इसे मिक्स कर लो। कोई अगर लम्प वम्प बन जाते हैं ना कैरमल के तो वो आराम से गर्म दूध में घुल जाएंगे, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एंड कलर देखें कितना प्यारा आया है। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स जो काटे हुए थे उसमें से थोड़े से अभी मैं मिला दूंगी, काजू बादाम मैंने अभी मिला दिया है। चॉइस के ड्राई फ्रूट्स आप इसमें मिला सकते हो और इसको अब सिमर होने दीजिए। मीनवाइल मैं आलू गोभी की सब्ज़ी बना लूँगी। तो ये मैं लोहे की कढ़ाई में बनाऊँगी, बहुत अच्छी बनती है लोहे की कढ़ाई में ये भुनी हुई सब्जियाँ। एंड लोहे की कढ़ाई से जो आपका फूड है वो भी आयरन रिच हो जाता है। तो मैंने कढ़ाई के अंदर लिया था थोड़ा सा ऑयल और ऐड किया था बे लीफ एंड ज़ीरा ऐड कर दिया था। और इसमें है ना जो गोभी आलू बनाती हूँ मैं, इसमें थोड़ा सा अदरक की मात्रा में ज़्यादा रखती हूँ। वैसे गोभी में थोड़ा अदरक ज़्यादा अच्छा भी लगता है, वो जो उसकी जो वातकारक कैपेसिटी होती है उसको रिड्यूस कर देता है। एंड then थोड़े से मैंने हरी मिर्ची ऐड कर दी है। ये सब चीज़ों को थोड़ा सा भून लेना है। इसके बाद फिर इसमें रूटीन के मसाले ऐड करने हैं। हल्दी, मिर्ची, धनिया का पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं। और इसको है ना आप चाहें तो अलग से एक पेस्ट बना सकते हो पानी के साथ, वो ऐड कर दें। थोड़ा सा सौंफ का पाउडर, थोड़े से मेथी के दाने भी मैंने ऐड कर दिए हैं। हल्का फ्यू सेकंड भूना था और उसके बाद मैंने इसमें पानी मिला दिया सो दैट ये जल ना जाए। अब पानी के साथ भुनती रहेगी तो अच्छी भुनाई होगी, मसाले जलेंगे नहीं। बराबर खीर को देख रही हूँ मैं, क्योंकि मुझे अब इसको ज़्यादा नहीं पकाना। चावल पक चुके थे, सारी चीज़ें पक चुकी थी और कंसिस्टेंसी भी बस मेरे हिसाब से ठीक ही है। तो यहाँ पर मैंने गोभी ऐड कर दिया, आलू गोभी ऐड कर दिया है, आलू गोभी की सब्ज़ी वाले मसाले में। और वहाँ पे खीर पर भी मेरी नज़र है ही, तो मैंने देखा, मुझे लगा ठीक हो गया, अभी इसे छोड़ देते हैं। खीर का बर्नर मैंने बंद किया है, आलू गोभी में स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे और बस ये तो हो गया। ये तो पाँच मिनट में बन जाती है सब्ज़ी, बस भुनाई में थोड़ा बारह पंद्रह मिनट लगती है। इसको छौंकने में तो पाँच मिनट भी नहीं लगते। तो ये तो हो गई डन। इसको रख दूँगी मैं साइड में, स्लोली कुक होती रहेगी। एक बूंद भी मैंने इसमें पानी नहीं मिलाया। ये कढ़ाई के साथ लिड नहीं आती, तो दूसरी कढ़ाई की लिड मैंने इसमें फ़िक्स कर दी है। टमाटर में अदरक डाल करके मैंने एक मसाला तैयार कर लिया था। एक्चुअली मेरी सासू मॉम है ना, वो लहसुन नहीं खाती हैं, तो किसी भी चीज़ में मैं लहसुन नहीं डाल रही हूँ। बट आप चाहें तो, वैसे तो अभी तक हमने जो बनाया उसमें कुछ लहसुन जाएगा ही नहीं, बट जिस जिस चीज़ में जाएगा मैं आपको बताती चलूँगी, सो दैट अगर आपको डालना है लहसुन तो आप डाल सकें। तो मैंने कुकर के अंदर ऐड किया था ऑयल, थोड़े से खड़े मसाले और उसके बाद ढेर सारा प्याज, क्योंकि मैं बना रही हूँ मटर paneer. और मटर paneer ना बहुत बेसिक recipe है, इसके ज़्यादा, इसके लिए कोई ज़्यादा तामझाम और इंग्रेडिएंट भी नहीं चाहिए। एंड ये एक ऐसी सब्ज़ी है ना जो कुकर में ज़्यादा स्वाद बनती है, बहुत सही टेक्सचर आ जाता है। तो मटर paneer मैं एक तो हमेशा कुकर में बनाना प्रेफर करती हूँ, दूसरा आपने देखा होगा ज़्यादातर वक्त मैं paneer फ्राई नहीं करती, लेकिन मटर paneer एक ऐसा एक्सेप्शन है जिसमें मैं paneer को फ्राई करके ऐड करती हूँ, क्योंकि पता नहीं ज़्यादा टेस्टी बनता है मटर paneer जब भी जो paneer है इसको फ्राई कर लेते हैं। तो कढ़ाई में मैंने डाला था थोड़ा सा ऑयल और paneer को काट करके इसको फ्राई होने के लिए रख दिया है। ये प्रोसेस हमेशा फुल फ्लेम पे करें जिससे paneer के अंदर का मॉइस्चर लॉस ना हो जाए। और प्याज भुन गए थे तब मैंने इसके अंदर ऐड किया है नमक, क्योंकि बिगनिंग में नमक ऐड कर देते हैं तो प्याज भुनने में बहुत वक्त लगता है। प्याज थोड़ी लालिमा लेने लगे, थोड़े रेडनेस आ जाए उसके ऊपर, तब नमक मिलाएं तो इससे और भी अच्छी सॉफ्ट आपकी प्याज भुन करके तैयार होगी। आलू गोभी मैंने चेक किया था, आलू रेडी हो गया था, तो इसके अंदर फिर मैंने लास्ट में दो वेरी इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट डलते हैं जो ऐड कर रही हूँ मैं। थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा आमचूर का पाउडर ज़रूर से ऐड करना। इसके बाद give it a very good mix and इसकी और दो पाँच मिनट भुनाई करें, मतलब तब तक भूनें तब तक कि आपकी गोभी और आलू पे लाल लाल सा स्पॉट आने लगे भुनाई का। इतनी देर भूने, बस ये रेडी ही है।
मटर paneer की सब्ज़ी के लिए आपका प्याज भी बहुत अच्छा लाल भुना होना चाहिए, ये भी एक मैंडेटरी पॉइंट है, इससे ज़्यादा बढ़िया आपकी सब्ज़ी बनती है। कच्चे कच्चे प्याज या जैसे हम मीठे कर लेते हैं ना प्याज ट्रांसलूसेंट करके, वो इसमें अच्छे नहीं लगते, तो बढ़िया ब्राउन भूनना। इसके बाद जो टमाटर पीसे थे अदरक के साथ, वो मैंने यहाँ मिला दिया है। मटर paneer में लहसुन बहुत अच्छा लगता है, तो आप खाते हो तो लहसुन ज़रूर मिला लेना। थोड़े मसाले ऐड किए मैंने, कसूरी मेथी, कलर वाली मिर्ची, थोड़ा सा मीट मसाला, उसके बाद रूटीन के मसाले, हल्दी, मिर्ची, धनिया का पाउडर ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा सौंफ का पाउडर ऐड किया है मैंने, थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड करूँगी और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर भी मैंने यहाँ पर ऐड किया है। एंड ये हो गए मसाले और इनको अच्छी तरह अभी भूनना है। थोड़ा सा सारे फ्लेवर्स को बैलेंस करने के लिए चीनी के दाने मैंने ऐड कर दिए हैं। एंड ये मसाला इस तरह हो जाए, थिक हो जाए, इसका कलर भी बदल जाएगा, थोड़ा थोड़ा तेल छूटता नज़र आएगा। इतनी देर तक मसाला अच्छी तरह भून लीजिए और फिर ऐड कर देना मटर। मटर मेरे पास फ्रोज़न है तो वो पहले से ही कुक होते हैं, वो मैंने ऐड कर दिए हैं। और paneer को फ्राई करने के बाद मैंने पानी में उतार लिया था सो that ये ड्राई ना हो जाए, रबरी सा ना हो जाए। पानी के सहित ही मैंने जो paneer है वो ऐड कर दिया है मसाले में और जो जो paneer जुड़े हुए थे उनको छुट्टा कर लिया है। स्वाद के हिसाब से नमक मिला दें, ग्रेवी आप आपके चॉइस के हिसाब से रखिएगा, उसी हिसाब से फिर पानी मिलाइएगा। इसको अच्छी तरह मिक्स दे दो और इसके बाद इसे मैं दो सीटियाँ लगाऊंगी। एंड इतना बढ़िया सॉफ्ट टेस्टी मटर paneer एंड बहुत ही ज़्यादा क्विक वाला और सिंपल वाला ये recipe है, आप ट्राई करना। मुझे और मुझे क्या, मेरी family में सबको मटर paneer paneer की recipes में से ज़्यादा पसंद वाले एक वेरिएशन में से है। ग्रेटर की जो मोटी वाली साइड रहती है ना, उधर से एक कैरेट को, ऊटी कैरेट लीजिएगा प्रेफरेबली, रेड कैरेट तो वैसे अवेलेबल भी नहीं है अभी, तो इसको ग्रेट कर लेंगे मोटी मोटी साइड से। मैं कैरेट का पुलाव बना रही हूँ और ये देखने में तो बहुत अच्छा लगता है, स्वाद भी इसका अच्छा होता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा तो ये खूबसूरत होता है। तो गेस्ट लोग को आप फीड कर रहे हो, लाइट चली गई थी <laughs> तो गेस्ट लोगों के लिए आप बना रहे हो या स्पेशल ओकेजन के लिए बना रहे हो, तो ये जो पुलाव है ना, ये एकदम अप्रोप्रिएट है because it is so eye catchy, flavourful and tasty तो होता ही है। तो मैंने ऐड कर दिया है थोड़ा सा घी, घी में अच्छे बनते हैं पुलाव और ये तो थोड़ा सा स्वीटर नोट पर है तो इसलिए घी में और भी अच्छा बन रहा है। थोड़े से खड़े मसाले मैंने ऐड किए हैं, फिर उसके बाद एक छोटा ही प्याज है ये, इसको ऐड कर दिया है और इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट जाता है, इसमें गार्लिक का टेस्ट अच्छा आता है तो आप जिंजर गार्लिक का पेस्ट मिलाइएगा, बट मैंने सिर्फ जिंजर ऐड किया है ग्रेट करके। आप भी ग्रेट करके या तो पेस्ट करके ही यूज़ करना। एंड then इसके बाद भुनाई करेंगे अच्छी तरह। ये जो आपका जिंजर है खुशबू सी इसमें से आने लगेगी, आपके प्याज जो है वो लाल हो जाए ये ज़रूरी नहीं है। अब इसको जो मैं बोल रही थी ना कि हम मीठा बना लेते हैं, मतलब ट्रांसलूसेंट होने तक अगर आप प्याज को कुक करोगे ना तो वो नेचुरली स्वीट टेस्ट देती हैं उस पॉइंट पर। तो मैंने उसके बाद ऐड कर दिया था यहाँ पे कैरेट, इसकी भी भुनाई करेंगे। एक मिनट जैसा इसको भून लेना और उसके बाद फिर इसके अंदर ऐड करेंगे किशमिश, जितनी आपको पसंद हो कम ज़्यादा, मैंने थोड़ी ही ऐड की है। और उसके बाद फिर मैंने दो हरी मिर्चियाँ ऐड कर दी हैं स्लिट करके, वरना ये फट जाती है तेल में जा कर के। इसके बाद सोक किया हुआ लॉन्ग ग्रेन राइस इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया है और इसकी भी थोड़ी सी भुनाई कर लेना एंड then इसके अंदर ऐड करेंगे वाटर, सॉल्ट, बस हो गया। और ये पुलाव इतना खूबसूरत बनता है एंड टेस्टी फ्लेवरफुल भी बनता है, तो ये कैरेट राइस भी मस्ट ट्राई है। आपके कुकर में धीरे धीरे सीटी बजती हो, देर में बजती हो तो दो सीटी ले लेना, फटाफट आती हो तो तीन सीटी ले लेना और इसके बाद इसका टेम्परेचर अपने आप रिलीज़ हो जाने देना। कुकर ठंडा हो जाएगा तो ढक्कन खोल लेना। और अब देखिए कितना सुंदर मटर paneer बना है, इसका कलर एकदम बढ़िया है, स्वाद तो ये बहुत ज़्यादा था ही एंड इसका ना टेक्सचर और ग्रेवी भी बहुत अच्छी बनी है। चलिए अब फटाफट से छोले को फाइनलाइज़ कर लेते हैं। तो छोले मसाला मैं आज खोल रही हूँ, खाली हो गया था कंटेनर, तो ये मेरे अपने ही ब्रांड का है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर आप ट्राई करना चाहते हो। छोले मसाला, गरम मसाला हमारे बेस्ट सेलर्स में से एक है। तो ये कुकर भी ठंडा हो गया था, इसके बाद इसके अंदर से जितने भी खड़े खड़े मसाले थे वो सारे मैं निकाल लूँगी और जो भी टमाटर थे ना उसका छिलका उतार लूँगी मैं। और आप यहाँ पर एक काम ये कर सकते हो कि ये जो टमाटर है इसको निकाल लीजिएगा अलग प्लेट पे और फिर वहाँ इसको मैश कर लेना चम्मच से या पटेटो मैशर से। और अगर और भी स्मूथ आप ग्रेवी चाहते हो तो इनको निकाल के मिक्सी कर सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा ऐसे ही रॉ जैसा रख रही हूँ, मतलब क्रूड टाइप में बना रही हूँ ग्रेवी। तो सिंपली इनके छिलके उतार करके ऐसे ही स्पैचुला से कुकर में मैश कर लें तो भी चलेगा। ये अच्छे कुक हो चुके हैं अभी तो अच्छी तरह से मैश हो जाते हैं। खड़े मसाले निकाल लेना इज़ ऑप्शनल, बट मैं बोल रही हूँ कर लीजिएगा क्योंकि मुंह में आते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं। Give it a good mix. और अब इसमें एक्चुअल मसाले ऐड करेंगे। पहले मैं देख रही थी छोले गल गए होंगे, बट गले नहीं थे, अंदर एक ज़रा सी कनी बाकी थी, तो अभी मुझे इन्हें गलाना होगा। तो सारी ही चीज़ें अभी मैं एक साथ ऐड कर दूँगी। आप देख रहे हो कितनी क्विक वाली ये recipe है। तो मसालों में जाएगा लाल मिर्ची का पाउडर स्वाद के हिसाब से, धनिया का पाउडर थोड़ा ज़्यादा, हल्दी पाउडर ना भी डालें तो चलेगा, मैंने बिल्कुल कम सा हल्दी का पाउडर ऐड कर दिया है। और इसके बाद ऐड करेंगे इसके अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट, वो है छोले का मसाला। तो एक चम्मच मैंने वो ऐड कर दिया है, थोड़ा सा मैंने गरम मसाला भी ऐड कर दिया है, थोड़ा सा आमचूर, ये भी मस्ट है, छोले में बहुत अच्छा टेस्ट देता है। तो क्योंकि मुझे आमचूर भी मिलाना था ना, तो फिर मुझे बाद में ये लग रहा था कि यार पता नहीं अब छोले गलेंगे कि नहीं, क्योंकि खटाई में चीज़ें गलती ज़रा कम है। तो मैंने ना एक चुटकी सोडा ऐड कर दिया है, साथ में थोड़ी कसूरी मेथी भी ऐड कर दी थी। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको लग रहा है कि कंसिस्टेंसी आपके हिसाब से यहाँ कम ज़्यादा है तो एडजस्ट कर सकते हो। मतलब जैसे ये थोड़ा कम लग रहा है, पर मुझे थोड़ा लटपटे ही रखने थे तो मैंने पानी नहीं मिलाया। आपको लगे कि पानी मिलाने की ज़रूरत है तो थोड़ा गर्म पानी यहीं पर मिलाइएगा। और इसके बाद ये जो छोले हैं इसको वापस से तीन सीटी दे लीजिएगा। यहाँ पर राइस आपको दिखा दूँ, राइस मेरा मीन वाइल डन हो गया था। तो इसमें से भी ये जो मसाले हैं गरम मसाले, इनको मैं रिमूव कर लूँगी और इसके बाद इसको फ्लफ़ कर लूँगी। एंड ये राइस आप देखो तो कितना सुंदर लग रहा है। अभी मैं जब इसे फ्लफ़ करूँगी ना तो आप इसमें जो कलर ग्रेडियंट आया है वो आप देखना, वाइट भी है, येलो भी है, डार्क येलो, ऑरेंजिश राइस भी हैं। तो ये ना प्लेट में जब आप सर्व करते हो ना तो ये बहुत अच्छा लगता है। एंड अगेन टेस्टी तो ये है ही। अभी जो छोले हैं इसको फिनिश कर लेते हैं, बस लास्ट स्टेप रह गया है, वो है इसका तड़का। तो ये घी में ही डलता है और ये बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने ऐड किया है इसके अंदर घी के अंदर मिर्चियाँ और कटे हुए अदरक। वैसे आप चाहें तो थोड़ा सा छोले का मसाला यहाँ ऐड कर लेना, चाहे तो थोड़ी सी जो बड़ी वाली इलायची रहती है ना वो भी खोल करके यहाँ भून सकते हो, और चाहें तो थोड़ा सा कलर वाला मिर्ची भी डाल सकते हो। मैंने ये सब डिच किया है क्योंकि मेरे छोले ऑलरेडी फ्लेवरफुल सही बन गए हैं मेरे हिसाब से। ऊपर से तड़का ऐड कर दीजिए, give it a good mix. और अभी छोले गल भी अच्छी तरह से गए हैं। आपने देखा ये कितनी झटपट वाली recipe थी। किसी भी वक्त आप चाहें छोले बनाना, बस छोले सोक्ड होने चाहिए तो पाँच दस मिनट में बन जाएगी। सारा काम बस गैस को ही करना है, आपको भुनाई वुनाई करने का कोई टेंशन लेना ही नहीं। सारी चीज़ें डिश आउट कर रही हूँ मैं। राइस सुंदर सा टेस्टी सा हमारा रेडी हो गया है। छोले भी बहुत बढ़िया तैयार हुए थे। इसको बाद में थोड़ा गार्निश करूँगी मैं हरे धनिए से। आप ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक के जुलियंस भी ऐड कर सकते हो, वो भी देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। एंड छोले के साथ है ना वो कॉम्प्लीमेंट भी बहुत करते हैं। और ये बहुत ही बढ़िया हलवाई स्टाइल की आलू गोभी भी हो गई है रेडी, और इसको भी गार्निश कर दिया थोड़े हरे धनिया से मैंने। एंड इसके बाद लास्ट में मटर paneer, तो ये आप देखो आ, मटर paneer में मैं फिर से कह रही हूँ गार्लिक अच्छा लगता है, तो आप खाते हो तो मिला लेना, अच्छा लगेगा। पर इसका कलर देखिए, इसके इसका जो कंसिस्टेंसी है वो देखिए, बहुत सही बना है, बहुत टेस्टी बनता है। एंड कुकर में लाजवाब बनता है। मैं तो कुकर ही प्रेफर करती हूँ मटर paneer के लिए। इसको भी थोड़े से हरे धनिया से गार्निश कर लेंगे। ये भी रेडी हो गया है। अब रह गया है खीर, तो कैरमल खीर आप देखें, एक तो इसका कलर बहुत अच्छा आया है। आप बस हनी के कलर तक का ही इसको कुक करना कैरमल को, तो ये ज़्यादा बढ़िया टेस्ट भी देता है और कलर भी देता है। थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है तो कभी-कभी वो थोड़ा सा ना कड़वा सा लगता है। तो आप कोई उसी तरह की recipe बना रहे हो तो उसमें गाढ़ा कैरमल भी अच्छा लगता है, पर खीर वगैरह में हनी जैसा ही रखना। ऊपर से थोड़े और ड्राई फ्रूट्स के साथ आप इसको गार्निश कर लो। मैंने रोज़ पेटल ड्राई करके रखे हुए हैं फ्रिज में, तो इससे भी मैं थोड़ा सा गार्निश कर रही हूँ। कितना सुंदर लग रहा है। पिस्ते और होते हैं ना तो हरा हरा सा और थोड़ा एलिमेंट हो जाता तो और बढ़िया लगता। तो अभी मम्मी पापा आ गए थे तो मैंने पूछा उनको कि पहले केक काट लें कि खाना खा लें कि बातें कर लें, तो सब लोगों ने डिसाइड किया है कि पहले है ना केक कटिंग कर लेते हैं, फिर खाना खा लेंगे और बातें तो हम रात में भी कर सकते हैं। तो दैट वेज ना dinner थोड़ा टाइमली हो जाएगा। केक मैंने मंगाया था शाम में ही और अच्छा केक है ये, हेज़ल नट वाला था एंड बढ़िया फ्रेश उन्होंने भेजा था, टेस्टी केक था। और केक कटिंग सेरेमनी हुई और मुझे पता है कुछ लोग बोलेंगे यहाँ पे कि आप लोग तैयार क्यों नहीं हुए, दो पाँच मिनट ही लगती है, ऐसे ऐसे मुझे आते हैं कमेंट। तो देखिए मैं अभी तक किचन में बिज़ी थी और मैं अभी वापस किचन में ही जाने वाली हूँ। एंड बच्चे लोग का एग्ज़ाम था, वो पढ़ाई ही कर रहे थे, वो उठ कर ही आए थे बस। तो यहाँ पर केक कटिंग सेरेमनी हुई है और इसके बाद फिर शर्मा जी का जो गिफ्ट है ना वो एक्चुअली एक दिन पहले ही आ चुका था। वो फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था मैंने, तो एक दिन पहले ही इसकी डिलीवरी हो गई थी। एंड हस्बैंड इसको ऑलरेडी देख चुके हैं क्योंकि जब आप अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट से इस तरह की कोई चीज़ें मंगाते हो तो उसको चेक करना ज़रूरी होता है। तो उसी वक्त ये पैकेट वो लोग भी बोलते हैं कि आप खोल लो, चाहे तो वीडियो भी बना लें, सो दैट कि पैकेट के अंदर वही चीज़ आई है जो आपने मंगाई है। जैसे फ़ोन वगैरह के साथ हो जाता है ना कभी-कभी, तो इट इज़ ऑलवेज़ एडवाइजेबल कि आप इस तरह का कुछ भी गैजेट या इलेक्ट्रॉनिक्स ऐसे प्लेटफॉर्म से ऑर्डर अगर कर रहे हो ना, तो जो डिलीवरी वाले भैया हैं उनके सामने ही इसे ओपन करके चेक कर लें कि बॉक्स के अंदर जो होना चाहिए वो सब है। ऑल्सो आप एक स्मॉल वीडियो बना करके रख सकते हो कि इन केस भगवान ना करे पर अगर ऐसा वैसा कुछ हो जाता है डिलीवरी में तो वो वीडियो आपके लिए प्रूफ का काम करेगी। तो ये मैं आपको इसलिए बता रही थी क्योंकि ये सारा प्रोसेस हम लोग कल कर चुके हैं। घड़ी मंगाई थी उनके लिए तो उन्होंने देख भी ली कि घड़ी आई है, कौन सी आई है, उनको पसंद भी आई। बस उनकी इच्छा ये थी कि पहनाए उनको पापा, तो ये हम लोगों ने रखा हुआ था। अभी पापा मम्मी आ गए तो पापा ने उनको पहना दिया है।
अच्छा समय हमेशा चलता है। खुश रहो खुश
माँ बाप का आशीर्वाद रहेगा ना, सब अच्छा समय चलता रहेगा बस। और शानू?
लो ठाकुर ये खाओ गर्मा गर्म उठो। लो मोटो।
है भी?
हम्म।
बच्चों के बच्चों का नहीं
अबे लेंगे बच्चे बच्चे गर्म वैसे भी नहीं खाते। ये तो हमारा खुशी तो सबसे नाजुक बेबी है। ये सबसे ठंडा खाते
कौन सी सब्ज़ी खाऊँगा अच्छी बनी है ज़्यादा।
सब बढ़िया बनाया है।
एक से एक बढ़िया बनी है।
हाँ खीर खीर भी बढ़िया बनी है।
अच्छी लगी सब?
एक से एक बढ़िया सब्ज़ी।
हम लोग है ना जब इस तरह से छोले वोले बनाते हैं तो उसके साथ जो रायता बनाते हैं ना वो पतला बनाते हैं, जो कि ग्लास से पिया जा सके। तो मैंने बूंदी वाला रायता था वैसे तो ये, पर इसमें बूंदी बहुत कम थी, पतला सा रायता बना लिया था, साथ में नींबू वाले प्याज भी काट लिए थे और बहुत अच्छा खाना बना था। पता नहीं क्यों बहुत अच्छा बन गया था, हर एक चीज़ सबको बहुत अच्छी लगी and we had a really good family time. अभी इनसे खीर नहीं खाई जा रही ना तो इन्हें याद आया कि पापा के साथ बड़ी ज़बरदस्ती कर दी है।
खानी पड़ेगी सब बहुत अच्छी बना दी सब चीज़।
Thank you mummy.
पार्टी हो रही है पार्टी।
पार्टी क्या देते हैं उसे? रसोई पे देते हैं ना शगन, मुझे शगन मिला।
हाँ वैसा ही शगन मिला है।
Thank you mummy, thank you,
खूब अच्छा बना बढ़िया
thank you,
बना रहा सब कुछ।
बहुत बढ़िया खाना बनाया है, बहुत मेहनत करी भैया।
खूब अच्छी तरक्की हो।
thank you पापा, थैंक यू. और इसके बाद मैंने लास्ट में बनाई थी ये लेमन टी हाजमोला वाली। तो इसकी recipe तो मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, बट लास्ट वीडियो में मुझे एक कमेंट आया था कि इसकी recipe फिर से आप शेयर कर दें, तो मुझे लगता है न्यू व्यूअर होंगे। वैसे भी हर वीडियो कोई ना कोई तो पहली बार देख ही रहा होता है। तो ये सिंपल सी जो हम ब्लैक टी नहीं बना लेते वही है, हल्की सी पत्ती डाल करके थोड़ी सी चीनी डाल करके उबाल लिया है। उसके बाद हाजमोला की गोलियाँ, ज़रा सा काला नमक और नींबू काट करके उसका जूस ऐड करके ये लेमन टी हाजमोला वाली बन जाती है। एंड ये बहुत अच्छी डाइजेस्टिव टी होती है एंड इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो ये भी आप ट्राई कर सकते हो, अच्छी लगेगी आपको। आगे वीडियो के एंड पर उम्मीद कर रही हूँ वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो, मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे हों तो वीडियो को एक लाइक they सकते हो। चैनल पर नए हो या चैनल आपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, it's absolutely free for you. जल्दी मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ। Till then all of you take really good care of yourself. Take care, bye bye.